नमस्कार दोस्तों, आपकी अपनी vedic astro life YouTube channel पर स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं सिंह राशि वाले जातकों का मई 2024 का महीना कैसा रहेगा। सिंह राशि वाले जातकों को मई 2024 में आपको कौन सी शुभ समाचार की प्राप्ति होने वाली है। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल में नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटे के बटन पर क्लिक कीजिए, जिससे कि हमारी वीडियो आपको सबसे पहले प्राप्त हो। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको संपूर्ण जानकारी देंगे। वीडियो को अंत तक जरूर देखें ताकि इसमें कही गई बातें आपको अच्छे से और स्पष्ट समझ में आ सके। तो आइए चलते हैं वीडियो की ओर। हम आपको बताएंगे कि 1 से लेकर 31 मई 2024 के अंतर्गत आपको अपने जीवन में कौन-कौन सी जगह में आपको खुशखबरी की प्राप्ति हो सकती है, जैसे कि जॉब के सिलसिले में, व्यापार के सिलसिले में, या फिर भूमि, भवन, गाड़ी, वाहन के क्षेत्र में, या फिर संतान से जुड़ी खुशखबरी की प्राप्ति होगी। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि सिंह राशि वाले जातकों की कुंडली में कौन से ग्रह कहाँ विराजमान हैं और कौन से ग्रह आपको कितने अच्छे रिजल्ट देने में सक्षम रहेंगे। तो सिंह राशि वाले जातकों की कुंडली में आपके सेकंड हाउस में कन्या राशि के साथ केतु विराजमान है। आपके सेवंथ हाउस में कुंभ राशि के साथ शनिदेव विराजमान है और आपके एट हाउस में मीन राशि के साथ राहु, बुध, मंगल विराजमान है। वहीं आपके नाइन्थ हाउस में मेष राशि के साथ सूर्य और शुक्र विराजमान हैं और आपके टेंथ हाउस में वृषभ राशि के साथ देवगुरु बृहस्पति विराजमान हैं। तो इस प्रकार ग्रहों का सपोर्ट मिलेगा आपके जीवन में। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि सिंह राशि वाले जातकों का स्वास्थ्य कैसे रहेगा मई 2024 में। तो यहाँ पर बता दें कि सिंह राशि वाले जातक देखेंगे कि मई के महीने में आपको अनिद्रा हो सकता है, आलस्य आ सकता है या फिर हड्डियों में तकलीफ हो सकती है। सिंह राशि वाले जातक एक चीज़ का और ध्यान दीजिएगा, जब आप चल फिर रहे हो या फिर एक्सरसाइज कर रहे हैं या फिर गाड़ी वाहन चला रहे हैं, सड़क पार कर रहे हैं, तो बहुत ही ज़्यादा सावधानी के साथ चलिएगा, क्योंकि आपको चोट चपेट दुर्घटना घटित हो सकती है। इस वजह से आप काफ़ी ज़्यादा मई के महीने में सतर्क होकर चलिएगा। अब आइए चलते हैं कि सिंह राशि वाले जातकों का मई 2024 में आपका प्रेम प्यार कैसा रहेगा। तो दोस्तों बता दें कि यहाँ पर आपका प्रेम प्यार काफ़ी शानदार रहने वाला है, क्योंकि आपके फिफ्थ हाउस के जो स्वामी हैं टेंथ हाउस में विराजमान हैं, तो इसलिए प्रेम से जुड़ी कोई भी समस्या नहीं होगी। और जो जातक पढ़ाई लिखाई कर रहे हैं तो उनके लिए बहुत ही अच्छा रहने वाला है। जो सिंह राशि वाले जातक प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो वहाँ से आपको सफलता की प्राप्ति मिलेगी, कोई ना कोई खुशखबरी की प्राप्ति होगी। अगर आप प्रतियोगी परीक्षा में बैठते हैं तो यहाँ पर आपको हंड्रेड परसेंट सफलता की प्राप्ति होगी और साथ ही वहाँ से आपको काफ़ी ज़्यादा लाभ भी देखने को मिलेंगे। अब आइए जान लेते हैं कि सिंह राशि वाले जातकों का वैवाहिक जीवन कैसा रहेगा मई 2024 में। अक्सर सिंह राशि वाले जो जातक होते हैं अपने वैवाहिक जीवन को लेकर काफ़ी ज़्यादा परेशान रहते हैं। तो क्या मई के महीने में आपको वैवाहिक जीवन से जुड़ी कोई खुशखबरी की प्राप्ति होगी या फिर वही प्रॉब्लम रहेंगी? तो दोस्तों यहाँ पर बता दें कि जो आपका वैवाहिक जीवन है तो वैवाहिक जीवन में लड़ाई झगड़े बने रहेंगे, जीवन साथी के साथ थोड़ी सी प्रॉब्लम होगी, बीच बीच में वाद विवाद बने रहेंगे, तालमेल इतना अच्छा नहीं रहेगा, जो अंडरस्टैंडिंग बॉन्डिंग है वो इतनी अच्छी नहीं रहेगी, क्योंकि आपके सेवन्थ हाउस में शनिदेव विराजमान हैं। तो यहाँ पर थोड़ी सी आपको प्रॉब्लम देखने को मिलेगी अपने वैवाहिक जीवन को लेकर। व्यापार की बात की जाए तो व्यापार आपको अच्छा रहेगा, बट आपको अपने व्यापार में मेहनत काफ़ी ज़्यादा करनी पड़ेगी। आप किसी भी चीज़ का व्यापार करते हैं, आप अपना स्वयं का व्यापार करते हैं तो आपको लाभ मिलेगा, बट कोई चीज़ आपको देरी से प्राप्त होगा और आपको काफ़ी ज़्यादा मेहनत करना पड़ सकता है। अब आइए चलते हैं कि आपकी नौकरी कैसी रहेगी, नौकरी की स्थितियाँ कैसी रहेगी मई 2024 में। तो सिंह राशि वाले जातक को बता दें कि मई 2024 में आपको 100% शुभ समाचार की प्राप्ति होगी नए नौकरी से जुड़े। अगर आप नौकरी नहीं कर रहे हैं, नौकरी ढूंढ रहे हैं, ढूँढने का प्रयास कर रहे हैं, तो यहाँ पर आपको नई नौकरी 100% मिल सकती है। साथ ही बता दें सरकारी क्षेत्र से आपको लाभ मिलेगा। अगर आप पहले से ही नौकरी कर रहे हैं तो प्रमोशन देखने को मिल सकता है, सैलरी में वृद्धि या फिर आपको नौकरी में कोई ना कोई अच्छा बदलाव देखने को मिलेगा। सिंह राशि वाले जातकों के लिए एक बहुत ही ज़्यादा शुभ समाचार की प्राप्ति होगी या फिर खुशखबरी आपको मिलेगी। जैसे कि देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि आपके फोर्थ हाउस में पड़ रही है, तो यहाँ पर आपको गाड़ी वाहन की सुख सुविधा 100% प्राप्त होगी। लग्जरी चीज़ों का आप आनंद उठा सकते हैं। 19 मई से लेकर 30 मई के अंदर आप बना बनाया घर ले सकते हैं और आपको आकस्मिक धन लाभ भी हो सकता है। साथ ही देवगुरु बृहस्पति आपके फोर्थ हाउस में दृष्टि डाल रहे हैं, तो यहाँ पर आपको सारी चीज़ें सुख सुविधा 100% मिलेंगी। आप कोई ना कोई चीज़ें परचेस करेंगे। साथ ही आपकी माता के स्वास्थ्य में सुधार देखने को मिल सकता है।
तो ये सारी चीज़ें सिंह राशि वाले जातकों को मई 2024 में देखने को मिल सकता है। दोस्तों, यदि आप सभी को हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर कीजिए।